इसी प्रकार अन्य प्रसंगों को श्रवण करने के लिए महाराज श्री के एकमात्र अधिकृत ऑफिशियल यूट्यूब चैनल को SUBSCRIBE करके BELL ICON को अवश्य दबा दें।
महर्षि जी ने भगवान को बताना प्रारंभ किया। सुनहु राम अब कहूँ निकेता,
अब कहूँ निकेता,
जहाँ बसहु सिया,
लखन समेत,
जहाँ बसहु
सिय लखन समेता,
जिनके शवन समुद्र समान। जिन गान का स्वभाव समुद्र जैसा,
समुद्र
कथा तुम्हारे सुभग
कथा तुम्हारी सुभग सरिना,
भर ही निरंतर हो ही न पूरे भर दिन के हिय तुम रो रे उत्तम तीन
तुम
लोचन चा जिन्ह करी राखे लो रही दरस जलधर अभिलाष
जलधर अभिलाष
निदर सरी
सिंधु
रूप बिंदु जल
होही रूप बिंदु जल होही सुखारी।
तीन के हृदय सदन सुखदा तीन के हृदय
सदन सुखदायक।
बसहु बंधु सिय सह रघुनायक
बसाहु बंधु
रघुनायक।
बसाहु बंधु सिय रघुनाथ।
क्या कहा महर्षि जी ने? जिनके कान का स्वभाव समुद्र के स्वभाव का हो जाए। जैसे समुद्र जी में अनेकानेक नदियां गिरती हैं, लेकिन वो कभी नहीं कहते अब बस भर गई, भर गए, भर गए, अब नहीं। कितना जल आकर के गंगा सागर में पड़ता है, लेकिन समुद्र देव कभी लाल झंडा नहीं दिखाते। अनेक नदियां, अनेक नदियां आवें, अनेक कथाएं आवें। हम लोग तो बोलते रहते हैं, सुनते रहते हैं, बस ये कथा वो कथा, कुछ न कुछ कथाएं हैं। भरत जी पूछते रहते हैं, हमने कहा ढूंढिए, ग्रंथ रखे हैं, ढूंढ लेते हैं, सुनते रहते हैं, आनंद मन नहीं भरता है। तिनके हृदय सदन सुखदायक, न दर्शन से न श्रवण से।
सदन सुखदायक।
उत्तम निवास किसका? भगवान का। जिनके हृदय में भगवान की कथा सुनने की ललक बनी रहे, भगवान की कथा, जगत की व्यथा नहीं, ये तो सब लगा रहेगा। कथा तो भगवान की, जीव की तो कथा है नहीं, जीव की तो व्यथा है। जीव जब भी बैठेगा तो जगत की चर्चा करेगा, कथा किसकी? तब हनुमंत उभय दिशि की सब कथा सुना,
कथा सुना
पावक साखी दे पुनि जोरी प्रीत दृढ़ा।
साखी दे प्रभु प्रीति दृढ़।
कथा तो भगवान की, भगवान की कथा सुनने से जन्म जन्मांतर की थाक मिट जाती है। कथा का उल्टा थाक, आराम मिलेगा, तनाव रहित तो हो जाएंगे आप। कथा सुनते जाए सुनते जाए, उनके हृदय में भगवान का वास, आपका उत्तम निवास। लोचन, जिनके नेत्र आपके दर्शन के लिए लालायित रहें, निद्रहि सरित सिंधु सर, जगत का दर्शन नहीं, आपका दर्शन करें।
भारी
अखिया हरि दर्शन की।
प्यासी
मैं आपको निवेदन किया, जब भी समय निकले, नहीं तो समय निकाल लें। किसका? भगवान के दर्शन करने का। और जो किसी तीर्थ पर जाएं तो भगवान का दर्शन करें, भगवान की छवि, मधुर छवि का दर्शन करें। दर्शन हो, मनन हो, निदिध्यासन हो, हृदयस्थ भाव बने, धीरे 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 धीरे। देखिए, दृष्टि में आने से प्रेम बनता है। जब दृष्टि में कोई वस्तु आती है ना, तो उसके प्रति लगाव बनता है, प्रेम बनता है। भगवान का हम लोग दर्शन करेंगे, धीरे धीरे भगवान के प्रति हमारा प्रेम बनेगा। आपने पुष्पवाटिका प्रसंग सूक्ष्म सुना, राम को देखकर श्री जनक नंदनी बाग में जा खड़ी की, राम देखे सिया को और मैया सिया राम को चारों अखिया लड़ी की लड़ी रह गई।
खड़ी रह गई। माँ लड़ी रह गई।
ये देखने से प्रेम दृढ़ होता है। तो किसको देखना? जगत को नहीं देखना। ए आंख की धन्यता क्या है कि भगवान का दर्शन करे। हम तीर्थ में जाते हैं पुण्य अर्जन करने, वहां जो देवता होते हैं, वहां भगवान होते हैं, उनका दर्शन करते हैं, भगवान का दर्शन करते हैं। और यत्न करके दर्शन में रहना चाहिए, मंगल मूर्ति का दर्शन करना चाहिए। इसलिए ऋषि मुनियों ने, साधु संतों ने तीर्थों में अनेकानेक प्रकार के मंदिर बनाए हैं, अनेकानेक। प्रजा आवे दर्शन करे, उसके नेत्र में भगवान उतरे, जीवन धन्य हो। जो देखेंगे वो घूमता रहेगा। देखिए, आप जाते हैं आते हैं, श्री हनुमान जी कैसे आशीर्वाद मुद्रा में बैठे हैं, आनंद से कथा श्रवण कर रहे हैं।
भोले बाबा का दर्शन करिए। देखिए माँ के संग में कार्तिकेय स्वामी गणपति बप्पा कैसे आनंद ले रहे हैं, श्री राधा कृष्ण जी भगवान कैसे आनंद दे रहे हैं। नीलाम्बज श्यामल कोमलांगम सीता समारोपित वाम भागम पाणौ महासायक चारु चापम नमामि रामम रघुवंशनाथम।
रघुवंश।
ये ये ये, ये क्यों बनाना, ये सब क्या आवश्यकता है? ये केवल यही कि हम आप आते हैं, भगवान का दर्शन करें, कथा श्रवण करें, भगवान का दर्शन करें, नेत्रों के माध्यम से चिंतन करें, घर जाएं, इसी में उलझे रहें, इसी में आनंदित हों। इसलिए नहीं तो यहाँ तो कुछ नहीं रहेगा, बरगद का पेड़ लगा दो तो भी कोई बात नहीं, क्या फर्क पड़ता है। एक छतरी लगा दो, छतरी छाता तान दो बाबा जी के ऊपर, और व्यास पर तो यही होता है ना। सुखदेव स्वामी जहाँ बैठे हैं ग्रंथों में एक छतरी लगी है, सुखदेव स्वामी नंग धड़ंग बैठे हैं, आनंदपूर्व बीतरागी महापुरुष। लेकिन ये क्यों? हमको आपको दर्शन करने के लिए कि नेत्रों के माध्यम से भगवान हमारे हृदय में पधारे, हम इसी आनंद में निमग्न होते रहें। बार बार दर्शन करना चाहिए, बार बार दर्शन करना चाहिए। यहाँ आचार्य लोगों ने पूजन किया है, तो षोडश मातृका, कलश स्थापन, नवग्रह आदि सबका सर्वतो भद्र मंडल विराजमान है। कारण ये सब देवताओं का पूजन इसलिए किया गया है कि कोई देवता हमारे इस महोत्सव में विघ्न उत्पन्न न हो, इसलिए प्रसन्न हो, प्रसन्न हो, प्रसन्न हो। दैनिक पूजन करते होंगे यजमान जी आके, ये अकारण थोड़ी कुछ है, सब सकारण है। भाई कोई कोई बहुत अच्छा आदमी हो उसका स्वागत न करो, लेकिन जो उत्पाती होता है उसको पहले माला पहना के स्वागत करके बढ़िया जलपान शुरू कर देना चाहिए कि सोच न पावे कि क्या होना है। उसले ब्रह्मा मुरारिष्ट पुरांतकारी भानु शशि भौम सुदो बुधश्च गुरुश्च शुक्र शनि राहु केतव आदि आदि शांति करा भवंतु। सब लोग पूजा रोज होती रहे, सब ठंडा रहो, ठंडा रहो, ठंडा रहो, सब करो, उत्पात न होए, संभार करिएगा। हुँ? जो स्वभाव से विघटनकारी होता है वो अकारण उत्पात करता है।
इसी प्रकार अन्य प्रसंगों को श्रवण करने के लिए महाराज श्री के एकमात्र अधिकृत ऑफिशियल यूट्यूब चैनल को SUBSCRIBE करके BELL ICON को अवश्य दबा दें।